Good morning children, हमने English की पढ़ाई करी, हमने Maths में Numbers भी सीखे, अब हमारे क्या पचाले हिंदी, और हिंदी तो बहुत अच्छा होता है, हम बात करते हैं, हिंदी में बात करते हैं, और आपने हिंदी में सीखा भी है, पढ़ा भी है, तो चलिए, अब अपन और से अहा रिवीजन करते ह मैं आपको अ से अहा तक का रिवीजन करवाऊंगी, और आपको वो घर में रिपीट करना है, बार बार बोलना है, बार बार करना है कर से अनार, कर से अनार, कर से आम, सबने मिठा मिठा आम खाया है ना अभी घर्मियों में, आ से आम इसे इमली इमली तो बहुत खट्टी होती है इसे इमली इसे इक गन्य करस किस को पसंद है मुझे तब बहुत पसंद है और गन्य को हम क्या बहुते हैं इक इसे इक उसे उलू उलू पता है रात में होता है और दिर में सोता है उसे उलू उसे उलू उसे उन जो हम थंडी के दिनों में गरम गरम स्वेटर पहनते हैं वो उन से बने होते हैं उ से उन, और उन किस से मिलता है, भेड से शीव, उसे हमको क्या मिलता है, उन उन, उ से उन, री से रिशी, री से रिशी, सब के पैरों में नीचे एडी है न, सब ज़री से अपने पैरों में एडी को टच करेंगे, ऐसे एडी, ऐसे एडी, ऐसे आइन, ऐसे आइन, सब ने आइनक दिखा है, देखो एक आइनक मैं भी आपको दिखा रहे हूँ, ऐसे एनक, ऐसे एनक, ऐसे ओखली, ममी अधरब पुटती है ओखली में, ऐसे ओखली, ऐसे ओखली, ऐसे औरत, औरत को नोते हैं? ममा होती है, दीबी होती है, दादी होती है, उनको क्या बोलते हैं? अउसे औरत, और अंग से अंगूर, खटे मीछे अंगूर किस-किस को पसंद है? मेरे तो फैबरेट हैं, अंग से अंगूर, अंग से अंगूर, आहा, आहा मतलब क्या होता है? कुछ भी नहीं होता है, आहा मतलब, सब खुश-खुश होके अ से अहा तक पढ़ेंगे, एक बार सब वापस से मेरे साथ रेपीट करेंगे, अ से अनार, आ से आम, इ से इमली, इ से इग, उ से उल्लू, उ से उन, रिशी, ए से एडी, आ से आइन, ओ से ओखली, आउ से औरत, अंग से अंगूर, आहा, अब कल सब बच्चे अपनी ममी के साथ मेरे के लिए पढ़ेंगे, और मुझे बताएंगे, सब को करना हैं, वेरी गूट, थैंक्यू,